Hello friends, my name is Ritesh Kumar Rai from Rai classes. आज के वीडियो लेक्चर में हम, ये हमारा जो वीडियो लेक्चर होगा, सेकंड वीडियो लेक्चर होगा। इसके पहले हमने जो डिस्कस किया था वो ब्रीफ किया था मैंने कि डीसी सर्किट क्या होता है, सर्किट एलिमेंट कौन-कौन से होते हैं, डीसी और एसी में क्या डिफरेंस होता है, जो एक, जो एलिमेंट होते हैं इलेक्ट्रिकल एलिमेंट, सर्किट एलिमेंट भी बोलते हैं उसको, वो active element, passive element, linear element, non linear element, unilateral element, bilateral element, lumped element या लम्प्ड नेटवर्क भी बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड एलिमेंट। ओके, तो अब हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने जा रहे हैं कि what is the type of electrical sources, कौन-कौन से आपके इलेक्ट्रिकल सोर्सेज होते हैं, ideal voltage source क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का। आइडियल current source क्या होता है, सोर्स को हम किस तरीके से ट्रांसफॉर्म करते हैं, practical voltage source क्या होता है एंड practical current source क्या होता है। ओके, तो जब भी हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में सोर्स की बात करेंगे तो हमारे जो there are two type of source, one is voltage source and another is current source. जब भी, जब भी हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग बात करेंगे तो दो टाइप के ही सोर्स होंगे। अब रही बात कि कब हमें किसी सोर्स को वोल्टेज सोर्स में यूज करना चाहिए, कब हमें सोर्स को current source यूज करना चाहिए, ये आने वाले कमिंग वीडियो लेक्चर में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि हमें कब किसी सोर्स को as a voltage source use करना चाहिए और कब हमें किसी सोर्स को as a current source use करना चाहिए। ओके, अभी उसके बाद जो सोर्सेज होते हैं voltage dependent, dependent source and independent source. तो जैसे हम डिपेंडेंट की बात करते हैं, जब हम किसी चीज़ पे डिपेंड करते हैं, जैसे हमारी जो खर्चे हैं, जो भी यदि हम स्टूडेंट होते हैं तो हमारे सारे खर्चे फादर पे ऊपर डिपेंड करता है, फादर की इनकम पे। इट मीन्स हम डिपेंड किस पे करते हैं, फादर पे, और फादर हमारा क्या हो गया, इंडिपेंडेंट हो गए, और हम क्या हो गए, आपके डिपेंडेंट हो गए। तो जब भी कोई क्वांटिटी किसी अदर क्वांटिटी पे डिपेंड करेगी, है ना, तो उसको बोलते हैं हम लोग डिपेंडेंट सोर्स। और जब भी कोई क्वांटिटी किसी अदर क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं करेगी उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंडिपेंडेंट सोर्स। तो on the basis of dependent and independent there are four type of sources. One is voltage dependent voltage source, current dependent current source, voltage dependent current source, current dependent voltage source. तो पहले हम सबसे पहले जो डिस्कस करने जा रहे हैं, हम डिस्कस करते हैं कि हमारा जो Ideal voltage source है आपका कि ideal voltage source होता क्या है। तो when we are talking about ideal voltage source, it means there is no any resistance. इसका मतलब यह है, अब इसके मैं फर्स्ट लेक्चर में जब डिस्कस किया था कि जो भी हमारे लाइफ में ट्रैफिक का रोल होता है, it means जितना ही ज़्यादा ट्रैफिक होगा, है ना, उतनी स्पीड हमारी क्या होगी आपकी कम होगी, और जितना ही कम ट्रैफिक होगा उतनी स्पीड हमारी क्या होगी आपकी ज़्यादा होगी। वही सेम कॉन्सेप्ट है जो हमारा आई होता है, I is inversely proportional to resistance. मतलब रेजिस्टेंस जितना ही ज़्यादा होगा, रेजिस्टेंस की वैल्यू जितनी ही ज़्यादा होगी, हमारी करंट की वैल्यू उतनी ही क्या होगी आपकी कम होगी। ओके, रेजिस्टेंस की वैल्यू जितनी ही ज़्यादा होगी, करंट की वैल्यू हमारी उतनी ही क्या होगी आपकी कम होगी। Is it okay? तो ideal voltage source are those source, ideal voltage source are those source in which the value of internal resistance, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, the value of internal resistance is equal to zero. ये क्वेश्चन पूछा जाता है, मैक्सिमम एग्जाम में पूछा जाता है। एक एक का बहुत पेड क्वेश्चन है कि what are the respective value of resistance for ideal voltage source and ideal current source. तभी हम ideal voltage source की बात करते हैं तो फॉर ideal voltage source जो रेजिस्टेंस की वैल्यू होगी आपकी वो क्या होती है, जीरो होती है। ओके, ये याद रखिएगा कि ideal voltage source के केस में रेजिस्टेंस हमारा क्या होता है, जीरो होता है। अब रही बात कि जब भी जीरो।